Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 17.3 के Top New Features के बारे में, जो कि आपको iPhone 15 Pro के ऊपर रिसीव होने वाले हैं। अगर आपने अभी तक इस डिवाइस को अपडेट नहीं किया तो जल्दी से अपडेट करें इस नए फीचर को इनेबल करने के लिए अपने iPhone 15 सीरीज़ के ऊपर। सो बात करते हैं इस वीडियो में उन Top New Features की 17.3 के नए अपडेट में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस अपडेट का साइज़ जो मेरे को रिसीव हुआ है iPhone 15 Pro के ऊपर 638.6 मेगाबाइट है इस अपडेट का साइज़। हर एक डिवाइस के हिसाब से अलग-अलग साइज़ जो हैं वो आपको रिसीव हुए होंगे, बट फीचर्स जो हैं वो सेम टू सेम आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं हर किसी डिवाइस में। तो यहाँ पर सबसे पहला जो फीचर है वो है स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर। अगर आपने इस ऑप्शन को अभी तक इनेबल नहीं किया तो जल्दी से जाएं, अपनी सेटिंग्स को ओपन करें। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फेस आईडी एंड पासकोड। यहाँ पर अपने लॉक स्क्रीन का पासकोड आपने एंटर करना है। जब आप अपने लॉक स्क्रीन के पासकोड को एंटर कर लेते हो तो यहाँ पर आपको स्वाइप अप करना है, स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन के फीचर को यहाँ से ऑन कर देना है। जैसे ही इस फीचर को ऑन करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शन शो कर देगा। जैसे ही इस फीचर को ऑफ करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पर आपको वन आवर का डिले जो है वो यहाँ पर देगा। ये जो फीचर है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव बना देता है आपके डिवाइस को। मान लो कि आप कहीं बाहर गए हो और बाहर कई बार क्या होता है कि अपना device day to day routine में आपका पासकोड मांगता है, जबकि आपने फेस आईडी को सेटअप ऑलरेडी कर रखा होगा है। बट यहाँ पर अगर आपने किसी के सामने एक बार अपने पासकोड को डाल दिया, अगर उस पर्सन ने आपके पासकोड को नोटिस कर लिया, उसको वॉच कर लिया, तो उसको आपके लॉक स्क्रीन का पासकोड पता चल गया है। अगर बाई चांस आपका डिवाइस उसके हाथ लग भी जाता है तो वो क्या करेगा, सबसे पहले आपकी Apple आईडी की इंफॉर्मेशन को रिमूव करेगा। तो इसी को प्रोटेक्ट करने के लिए Apple ने ये स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर ऐड ऑन कर दिया है 17.3 के नए अपडेट में, ताकि जब कभी भी आपका डिवाइस किसी का भी चोरी हो तो वो जो पर्सन है अपनी Apple आईडी को एक्सेस ना कर सके। इसलिए स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन का फीचर मस्ट है कि आपने इनेबल कर रखा होना चाहिए अपने iPhone 15 सीरीज़ के ऊपर। सेकेंडली जो नया फीचर आपको देखने को मिलने वाला है वो है ये वॉलपेपर्स। यहाँ पर ये जो वॉलपेपर्स की खासियत ये है, जैसे आप जितनी बार स्वाइप अप स्वाइप डाउन करोगे तो ये जो लॉक स्क्रीन के ऊपर जो फ्लावर्स हैं ये चेंज होते रहते हैं टाइम टू टाइम। जैसे जितनी बार भी आप स्वाइप करोगे, पहले यहाँ पर थे, अब ये फ्लावर्स यहाँ पर आ चुके हैं। तो इसको इनेबल करने के लिए सबसे पहले लॉन्ग प्रेस करो और प्लस के बटन पे टैप करके यहाँ पर आपको यूनिटी ब्लूम का ये नया वॉलपेपर का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको फाइव कलर्स की सिलेक्शन देखने को मिलती है। यह है यूनिटी, सेकंड वाला रेड है, थर्ड वाला ग्रीन है, फोर्थ वाला मल्टी कलर है, उसके बाद वाला ब्लैक कलर है। तो यहाँ पर आप इन वॉलपेपर्स को यूज़ करके मज़ा ले सकते हैं इन वॉलपेपर्स का अपने आईफोन के ऊपर। उसके बाद जो नया फीचर आपको देखने को मिलने वाला है वो है आपकी म्यूज़िक की एप्लीकेशन में।
म्यूज़िक के एप्लीकेशन में कुछ New Features Apple ने ऐड ऑन करे हैं, वो कौन से फीचर्स हैं चलिए बात करते हैं उन फीचर्स की। तो सबसे पहले जब आप अपडेट कर लेते हो तो आपको यहाँ पर कोलैबोरेशन ऑन प्लेलिस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर इमोजीज का रिएक्शन का भी बटन आपको हर किसी सिंगल ट्रैक में देखने को मिलेगा। जैसे कि आपने किसी एक म्यूज़िक को प्ले कर रखा है, उसमें आपको ये इमोजी का बटन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको टैप करना है और आप अपने म्यूज़िक के ऊपर रिएक्शंस वगैरह सेंड कर सकते हो कुछ इस तरीके से, जो कि आपको कीबोर्ड में देखने को मिलते हैं। जैसे इमोजीज के ऊपर टैप करते हो, इन सभी को एज रिएक्शन की तरह सेंड कर सकोगे अपने इस नए अपडेट में। उसके बाद जो नया फीचर आपको देखने को मिलने वाला है वो है आपके सेटिंग्स में जनरल पे टैप करो और यहाँ पर आपको airplay एंड हैंड ऑफ का नया फीचर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो airplay रिसीवर का जो ऑप्शन है Apple ने ऐड ऑन कर दिया है इस नए अपडेट में। ये जो फीचर है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप ट्रैवलिंग वगैरह करते हो, अगर आप होटल्स वगैरह में विजिट करते रहते हो तो आपके लिए ये फीचर काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि अगर वहाँ पर होटल्स में उनके पास नई टेक्नोलॉजी के टीवी वगैरह होंगे तो आप उनको डायरेक्टली कनेक्ट कर सकोगे। अगर आपके पास Apple विजन प्रो भी है तो आपकी जो वीडियो कंटेंट आप उसके ऊपर वॉच कर रहे हो, आप अपने आईफोन के ऊपर डायरेक्टली यहाँ पर स्ट्रीम कर सकोगे, शेयर कर सकोगे एक स्क्रीन को दूसरी स्क्रीन के ऊपर अपने इस नए फीचर को यूज़ करके। इसलिए मेक श्योर रखें इसको भी ज़रूर ऑन करें। उसके बाद आपको Apple केयर एंड वारंटी के सेक्शन में आप अपने Apple प्रोडक्ट्स की वारंटी वगैरह को चेकआउट कर सकोगे। जो भी Apple के प्रोडक्ट्स और भी आप यूज़ करते हो उनकी वारंटी को चेकआउट कर सकते हो ईजिली। उसके बाद लास्ट में एक ऐसा फीचर ऑप्टिमाइज़ करा है Apple ने जो कि क्रैश डिटेक्शन मोड है iPhone 15 और iPhone 14 सीरीज़ में। इन दोनों मॉडल्स में ही Apple ने क्रैश डिटेक्शन मोड को अलाउ किया है और उसको काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है iOS 17.3 के नए लेटेस्ट अपडेट में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस नए अपडेट के Top New Features के बारे में जान सकें। सो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। So thanks for watching.